कि हलो स्टुदेंट्स मैं हूं रविक मार्शक सेना आपका अपना प्यारा चैनल नंबर वन क्लासेस में आपका स्वागत है आज हम जो है बीम के उपर प्रोब्लम लेके आएं तो कोश्चन को ध्यान से देखिए कोश्चन क्या लिखा हुआ है यह बीम एसी ओभर हैंगिंग क्यान करें वन वन सायड अपको तो टू मीटर कैरिस लोड ऐसोनिक फिगर कल्कूलेट दा सपोर्ट रियाक्षण ठीक है आपका जो है फिगर दिया हुआ है इसमें जो है आपको पुछ रहा है कि सपोर्ट रियाक्षण फाइंड करना ठीक है तो सबसे पहले वाड आया है तुझायोर थास पलेंग़न किसको बोलते है जिसका जो है कॉरновका जो कहीं और होगा उसको हम लोग क्या बोलते यह डिकतों फार हैंग अब बाफ से लिकाव हुआ जिए तो के वह रहाँ एक का सपूर्ट जो है कॉरौनर पर नहीं है यानि एक सपूर्ट नाटट के यानि कि यह ऊंगेंग हो गया ध्यान देजीए उँन साइड кое यह यह सब्सक्राइक सब्सक्राण है तो थियानदीजीए अश्यायद overc musical सब्सक्राइब आपको यह diagram को ध्यान से देखिए, यह कौन सा load है, ठीक है, तो हम आपको बता दे, सबसे पहले मान लिजे, अगर इस type का रहे, ठीक है, ध्यान दिजे, अगर इस type का अगर load दिया रहे है, तो इसको हम लोग बोलते हैं, UDL, Uniformly Distributed Load, इसका दूसरा symbol क्या है? ठीक है, यह दोनों कौन सा load है, Uniformly Distributed Load, अब ध्यान दिजे, अगर आपका load इस type कर रहे, तो इसको हम लोग बोलते हैं, Uniformly Wearing Load, कोई डॉट है, स्टुडेंट्स, नहीं, यह कौन सा load हो गया, यह द्यान दिजे, इस डियाग्राम को ध्यान दिजे, इसमें कौन सा load है, ध्यान से देखिए, तो आपको जह confusion हो रहा होगा, confusion हो रहा है, आप ध्यान दिजे, थोड़ा सा, हम यह यहाँ पर dot dot line लेनी है, यह कौन सा load बन गया, यहाँ से यहाँ तक, तो UDL, यहाँ से यहाँ तक कौन सा load बन गया, UVL, यानि कि UDL और UVL, दोनों को जो है, combine किया गया है, ध्यान दिजे, UDL और UVL, that is uniformly distributed load, and uniformly wearing load, दोनों को क्या किया गया है, combine किया गया है, तो ध्यान दिजे, यहाँ से यहाँ तक, अब जो है, हम diagram में थोड़ा side it कर रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक आपका हो गया, यह आपको कौन सा load हो गया, तो आप बोलिएगा, sir, this is uniformly distributed load, ठीक है, अब हम पूछें कि यह कौन सा load हो गया, उपर यह इस तरह से बन गया, ठीक है, तो यह कौन सा load हो गया, तो uniformly wearing load, समझ में आगे हैं, चलिए, अब हम क्या करते हैं, इसको हम पहले ही range कर लेते हैं, अगर आपने beam reaction के उपर problem को नहीं देखा हैं, तो last problem को ज़रूर देख लिजे, ठीक है, क्योंकि हम इसको continuous करते आ रहे हैं, तो ध्यान देजे, यहाँ पर हम क्या करेंगे, UDL को हम point load में change करेंगे, यानि कि uniformly load, uniformly distributed load to point load, ठीक है, सबसे पहला काम क्या है, अगर UDL या UDL रहे हैं, तो उसको point load में change कर देने से, आपको question असान बन जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर formula क्या होता है, तो जितना load है, यानि कि UDL का load कितना है, तो ध्यान देजे, यहाँ पर लिखा हुआ है, 800 newton meter, ठीक है, यानि कि A से C का distance, A से C का distance, तो कितना हो जाएगा, यानि कि 800 newton meter into 6 meter है, टीक है, meter meter cancer, आठचक 48, यानि कि 4800 newton, क्या बन गया, point load बन गया, कोई dot students, नहीं, अब जो है, हम distance निकालते हैं, distance, जहां से UDL सुरू हो रहा है, जहां से UDL सुरू हो रहा है, यानि कि distance from point A, कहां से सुरू हो रहा है, A से सुरू हो रहा है, तो distance का formula होता है, यानि जितना दूर में act कर रहा है, तो कितना दूर में act कर रहा है, यानि कि A C तक add कर रहा है A C तक add कर रहा है उसका जो है divided by 2 कर दिजिए उसको जो है आधा कर दिजिए यानि कि A C का कितना है तो 6 meter divided by 2 यानि कि 3 meter कहां से तो point A से कोई है डॉट है स्टुडेंट्स नहीं A points से अब दूसरा ध्यान दिजें अब दूसरा हमें योभी लटू पॉयंट लोड करना है योभी लटू लोड लडू है उसका फर्मूला होता है हाफ इंटू कितना लोड है ध्यान कितना लोड है तो लोड आप अब यहां पर ध्यान तो हम पूछे कि यहां से ये कितना हो गया कि, कितना हो जाएगा, तो सौरासो में से ला सो ग्यारा धिलेगा, यानि कि 6 हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा दो से 3 कर जाएगा दो तिया 6 यानि आर्टिया 2400 न्यूटन कोई डॉट है नहीं अब जो है हमें डिस्टेंस निकालना है तो डिस्टेंस फ्रोम जहां से यूबियल एक कर रहा है जहां से यूबियल एक कर रहा है हम जो यहां यूबियल के लिए निकाल रहे हैं तो जहां से यूबियल एक कर रहा है तो यूबियल कहां से एक कर रहा है तो ए पॉइंट से आइड कर रहा है वहां से वहां तक कर डिस्टेंस कितना है 6 6 meter यानि कि formula हो जाता है 2 by 3 into total distance जहां पर एक्ट लाए यानि कि यानि कि 2 by 3 into 6 equal to 4 meter 4 meter 4 from a point से यानि कि हमने जो है UDL को point load में change कर दिया UVL को point load में change कर दिया लिफिज इसको लिख लिए अब जो है हमें इसका डियाग्राम बनाना है ठीक है तो डियाग्राम बनाएंगे हम लिख लिए उसको से लिए अ कि आप है को दाइगराम बनाएंगे यानि कि सबसे पहले जो है टोटल एसी का डिस्टेंस कितना है तो यह से सी का डिस्टेंस लिख लिए एटू सी ठीक है बीच में कौन सा पॉइंट है तो बीपवाइंट है है तो कितना Mi Come पर है तो 12ड्य पार टो यहांपर बी डाल दिया यह वो गया बिप्यूइंट कुई डॉट है नहीं डियो अपका यहांपर सी यानि की Тут ठीक है यहांपर जैसको छोटा के देटें गार्भी कोई डौट नहीं अब धियान दीजे हमने यहां पर निकाला था लोड जो आप जो है स्क्रीन स्वाट लेकर रखे होंगे ठीक है तो यहां पर जो है कि यूडियल जो है यूडियल को जब पॉइंट लोड में हमने चेंज किया तो कितना या था तो आपका या था 8 छक 4800 और डिस्टेंस कितना तो तीन मीटर पर ठीक है तो यहां से यहां से यहां एक मीटर और बढ़ा देंगे ठीक है यानि कि 4800 यह हो गया 3 Either ठीक है यानिए की आपका Total Distance कितना है तो यहां से यहां 2 मीटर ठीक है और इस Point से nak один or यहां जाएगा और इस Point को हमने जो है नाम दे दिया डी ठीक है, इशे 1 clear ok नीटन हो गया, अभी हो गया यह हो गया PointLoad ठीक है PointLoad यूधियule को हमने PointLoad में चेंज कर दिया और डिस्टेंज जो है 3 मीटर था यह से तो हमने जो है 3 मीटर लिख दिया यह से कोई डॉट है नहीं न देख लिजिए आप जो अभी बनाए थी ठीक है अब धिहां दिजिए अब जहां हमने सबयाए तो यूवियल को भी पुऊंट्रोड में चेंज किया था तो डिस्टेंस कितना था यह से 4 मिटर तो यह से 4 मिटर अभी जो है मिशाओं 3 2 2,4 यानि कि ही यहां कि पाण बच तो 2 मीटर को कॉई डॉट है स्टुडेंस नहीं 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 थीक है यानि कि आपका यह प्वाइंट ले लिजिए यह कितना हो गया था तो 24 तो सौन्यूटन कोई डौट है नहीं ध्यान देजे हमने जो है यह लिया और उसके बाद C point लिया ठीक है और B point लिया जो पहले जैसे था उसे ले रही है ठीक है उसके बाद जो है यूदियल जो है ये से A से C के भीच में जो है 3 meter पर chiar रहा था तो हमने जो है ये से जो है और D का distance जो है 3 meter कर लिए यानि कively 2-1 3 उसके बाद जो है U L जो है एसे 4 Terre अग्ट कर रहा था यानि कि 2m आई यह दो मीटर हमने यह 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 पॉाइंट ले लिया ठीक है पॉइंट लोड को चेंज गया तो 48 और 24 अब यह बन गया सधारन ड्याग्राम पॉइंट लोड का ठीक है अब हम इसको सोल्व कर सकते हैं तो आसानी से कर सकते हैं तो पहला पहला काम क्या है तो सबसे पहले हम जो है इसको जो है फोर्स को जोड़ेंगे ठीक है यानि कि आपुवर्ड फोर्स इकूवर्ट टू डौनवर्ड फोर्स तो अपुवर्ड फोर्स जो है कितना है यहां पर ध्यान दो दूआतर जिसका iє र जो है उपर की और है उसको हम बोलते हैं अपवर्ट पोर्जेश स्वाइधर निचो की और है उसको अम लोग बोलते हैं डाउनवर्ण स्थीक है यानि आप्वाट फोर्स है आपका रवी प्लस RC इक्वल टू 4800 प्लस 2400 कोई डॉट है? नहीं यानि कि RB प्लस RC इक्वल टू 72 ठीक है? equation number 1 कोई डॉट है students? नहीं अब हम क्या करते हैं? moment निकालते हैं तो moment जो है निकालिए तो moment at हम जो है moment निकालते हैं B point पर कौन सा point पर निकाल रहे हैं? B point पर ध्यान देजे आपका जो मन है वहाँ पर निकाल सकते हैं अभी हम फिलहाल निकाल रहे हैं B point पर तो B point पर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा? last class में हमने आपको बताया था clockwise moment clockwise moment equal to anti-clockwise moment अगर आपने वीडियो लेक्चर को नहीं देखा है तो प्लीस देख लिजे ठीक है अब clockwise moment कौन है? कौन सा है? यानि कि जो है जो घड़ी के direction में जाएगा यानि कि जब ये bend करेगा तो ये इस तरह से आएगा यानि 2400 newton क्या है? वो जब force लगाएगा तो कौन सा moment बनाएगा? clockwise moment तालिस जब force लगाएगा तो bend करेगा इस साड़ में यानि कि clockwise moment बनाएगा लेकिन RC जो है जब इस तरह से है यानि कि उपर है जब ये bend करेगा तो इस तरह से करेगा यानि कि anti-clockwise बनाएगा यानि कि यहां पर anti-clockwise moment एक है clockwise moment दो है तो clockwise moment moment का formula क्या होता है force into perpendicular distance तो सबसे b point पर moment निकार रहे हैं यानि कि आपका हो जाएगा 2400 इंटू A से B से E का distance इस point पर हम moment निकार रहे हैं पर हमें आना है 2400 इंटू B से E का distance plus 4800 इंटू B से D का distance कहां पर आना है तो B point पर आना है तो यह हो गया clockwise moment equal to anti-clockwise moment यानि कि RC इंटू तो C से B का distance यानि कि BC कोई dot है moment का formula होता है force into perpendicular distance यानि कि हमने निकाला 2400 इंटू तो B से E का distance बी point पर moment निकार रहे हैं तो B से E का distance उसी तरह से plus 4800 इंटू B से D का distance RC इंटू B से C का distance अब ध्यान देजिए तो 2400 इंटू B से E का distance कितना है तो दो मीटर है तो दो हो गया plus 4800 इंटू B से D का distance कितना है तो B से D का distance आपका है 1 meter into 1 equal to RC नहीं जानते हैं इंटू B से C का distance तो आपका हो गया 4 meter कोई doubt है नहीं यानि इसको multiply कर दीजे 2400 इंटालीस इंटालीस सो प्लस इंटालीस सो इकुवल टू 4 RC यानि एर तालीस और तालीस कितना हो जाएगा 96 ठीक है 96 सो इकुवल टू 4 RC तो RC इकुवल टू डिवाइड कर दीजे ठीक है यानि RC इकुवल टू 2400 न्यूटन कोई doubt है students नहीं रियक्शन आट C इकुवल टू 2400 न्यूटन लिख लिजे लिख लिए अब जो है हमें निकालना है और भी ठीक है और भी निकालना है तो यहां पर ध्यान देजिए एकुवेशन नंबर वन से हम क्या निकाल सकते हैं और भी प्लस आरसी इकवल टू 72 तो आरसी का तो वेलू जानते हैं ठीक है और भी प्लस आरसी इकवल टू 72 यानि कि आर्वी नहीं जानते हैं तो इसको लिख लिखते हैं ठीक है इसको एरेज कर देते थो और ये प्राइग्राम को हम जो है आपको इरेज कर देते हैं चाहिए इसको रहने दीजे यहां पर लिखते हैं यानि कि फ्रोम इक्वेशन नमबर वन फ्रोम इक्वेशन नमबर वन डैट इस आर बी प्लस आर सी का वेलू कितना यहां 2400 इक्वेशन इक्वेशन निकालना था ठीक है कल्कुलेट दा सपोर्ट रेक्षन डैट इस आर बी एंड आर सी टो आर बी इक्वेशन टो फोर थोजन एट हंडर न्यूटन और सी इक्वेशन निकाल गिया आपका निकल गया चलिए लिख लिख लिए कि यानि कि इस तरद्स जो है आज के जो है वीडियो लेक्ष्ट में हमने जो है एक जो है सपोर्ट रियक्षन के ऊपरर हमने भीम के ऊपर जोatri honest को ने अगर